नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में करेंगे साइंस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके Haryana Police Constable एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं। तो पूरा वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा और जो लोग नए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। चलिए स्टार्ट करते हैं। गाइस, आज के सेशन में पहला क्वेश्चन है, रतौंधी का मुख्य कारण किस विटामिन की कमी है? तो इसका देखिए आंसर जो होगा ऑप्शन ए, विटामिन ए की कमी से रतौंधी होता है। विटामिन ए उपलब्ध होता है, तो विटामिन ए किस किस में उपलब्ध होता है, किस में भरपूर मात्रा में होता है? गाजर में, ऑप्शन सी। थायमिन है, तो थायमिन क्या होता है? Option D vitamin B one होता है। साइनोकोबालामिन है, तो ये किसका देखिए केमिकल नेम होता है, तो ये हो जाएगा option D vitamin B twelve का। नेक्स्ट है, विटामिन जो खट्टे फलों में पाया जाता है तथा चर्म को स्वस्थ रखने के लिए ज़रूरी होता है, तो option C vitamin C. Vitamin C का सबसे उत्तम स्रोत है, तो विटामिन सी का सबसे उत्तम स्रोत कौन सा होगा? ऑप्शन सी आंवला। विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या होता है? सभी को पता होगा, ऑप्शन बी एस्कॉर्बिक एसिड या एस्कॉर्बिक अम्ल। एस्कॉर्बिक अम्ल क्या होता है? तो एस्कॉर्बिक अम्ल जो है विटामिन होता है। दांतों से खून का गिरना किस विटामिन की कमी के कारण होता है? तो guys option C vitamin C की कमी के कारण। किस सब्जी से प्राप्त न होने वाला विटामिन है? किसी सब्जी से प्राप्त न होने वाला विटामिन है, तो option C vitamin D. Vitamin D सूर्य के प्रकाश में मिलता है। प्रातःकालीन धूप में मानव शरीर में निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन उत्पन्न होता है? तो option D, so option C vitamin D. मछलियों के यकृत के तेल में किसकी प्रचुरता होती है? तो ऑप्शन डी विटामिन डी की प्रचुरता होती है। विटामिन डी के सर्जन के निम्न में से कौन पाया जाता है? तो ऑप्शन डी कैल्सीफेरॉल। रक्त स्कंदन में कौन सा विटामिन क्रियाशील होता है? तो विटामिन के होता है। अगला है, दांतों में निम्नलिखित में से क्या होता है? तो ऑप्शन बी कैल्शियम होता है, सी ए होता है। और निम्नलिखित में से किस तत्व का संबंध दांतों की विकृति के साथ है? तो ऑप्शन बी फ्लोरीन।
हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने के लिए निम्न में से कौन सा खनिज आवश्यक है? तो ऑप्शन ए सोडियम, मतलब एन ए। सागरीय खरपतवार किसका महत्वपूर्ण स्रोत है? तो ऑप्शन डी आयोडीन का, आई का। निम्न में से कौन आयोडीन का सर्वोत्तम स्रोत है? ऑप्शन ए शैवाल। शैवाल जो होता है आयोडीन का सर्वोत्तम स्रोत होता है। अगला है उपस्थि तथा हड्डियों के निर्माण और संपोषण में आवश्यक तत्व होता है। तो कैल्शियम, मतलब सी ए। मानव शरीर में औसत ऑक्सीजन का तत्व कितना प्रतिशत होता है? तो फिफ्टी परसेंट, पचास परसेंट होता है। मनुष्य लोहा किससे प्राप्त करता है? तो ऑप्शन बी पालक से प्राप्त करता है। लौह अयस्क सॉरी लौह आवश्यक है। तो ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। पहला है हीमोग्लोबिन व आरबीसी के निर्माण के लिए, सामान्य स्वास्थ्य बनाए रखने के लिए, शरीर के ऊतकों तक ऑक्सीजन पहुंचाने के लिए। सबसे अधिक आयरन किसमें पाया जाता है? तो ऑप्शन डी हरी पत्तीदार सब्जियां। किसमें भरपूर लौह तत्व पाया जाता है? तो ऑप्शन सी हरी सब्जियों में भरपूर लौह तत्व पाया जाता है। सीमेंट और अस्थियां अस्थियां दोनों में विद्यमान तत्व कौन सा है? ऑप्शन बी कैल्शियम होता है, सी ए होता है। निम्नलिखित की कमी से एनीमिया रोग होता है। तो ऑप्शन सी लोहा की कमी से, एफ ई की कमी से एनीमिया रोग होता है। विटामिन ई का रासायनिक नाम क्या है? तो ऑप्शन डी टोकोफेरॉल। मानव शरीर में रक्त का थक्का किस विटामिन से बनता है? तो ऑप्शन ए विटामिन के। निम्नलिखित में से कौन सी विटामिन की खून के जमने में आवश्यक होता है होती है? तो ऑप्शन डी विटामिन के। पालक के पत्तों में किसकी मात्रा सबसे अधिक होती है? तो गाइस ये हो जाएगा ऑप्शन बी आयरन की मात्रा, एफ ई की मात्रा सबसे अधिक होती है। विटामिन ई विशेषता किसके लिए महत्वपूर्ण है? तो लिंग ग्रंथियों की सामान्य क्रिया में। मानव शरीर के कौन से अंग का प्रत्यारोपण नहीं किया जा सकता है? तो ऑप्शन डी मस्तिष्क। कोशिका की आत्महत्या की थैली कहलाता है। तो क्या कहलाता है? लाइसोसोम। अस्सी परसेंट से अधिक सेल या कोशिका में पाए जाने वाला पदार्थ है।
तो ऑप्शन डी जल, एच टू ओ। किसकी उपस्थिति के कारण किसी पादप कोशिका और पशु कोशिका में अंतर पाया जाता है? तो कोशिका भित्ति। गाल्जी काय का प्रमुख कार्य क्या है? तो गाल्जी काय का प्रमुख कार्य होता है स्रावी। निम्नलिखित में से कौन सा कोशिकांग डीएनए रखता है? तो माइटोकॉन्ड्रिया। प्रोग्राम्ड सेल डेथ का कोशिकीय एवं आणविक नियंत्रण क्या कहलाता है? तो ऑप्शन बी एजिंग कहलाता है। इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी की खोज की तो किसने की? तो नॉल तथा रस्का ने। मृदा अपरदन रोका जा सकता है तो ऑप्शन सी वनों को उगाने द्वारा। और वनों को रोका जा सकता है, बाढ़ को कैसे रोका जा सकता है? नदियों पर बांध बनाकर व वृक्षारोपण करके। मैनग्रोव वनस्पति पाई जाती है तो सुंदरबन में। एपीफाइट्स बहुत अधिक विकसित होती ऐसे पौधे होते हैं जो अन्य पौधों पर निर्भर करते हैं। तो ऑप्शन बी यांत्रिक मदद हेतु। भोपाल दुर्घटना में किस गैस का रिसाव हुआ था? तो ऑप्शन सी मिथाइल आइसोसाइनेट। निम्न में से कौन सी गैस वायु को प्रदूषित नहीं करती है? तो option A C O two carbon dioxide. औद्योगिक बहिस्राव द्वारा किए जाने वाले जल प्रदूषण को रोकने के लिए निम्नलिखित में से कौन से अपतरण को उपयोगी पाया गया है? तो ये हो जाएगा ऑप्शन डी उपयुक्त ए और बी दोनों। ए है पार्थेनियम, बी है हाथी घास। निम्नलिखित में से कौन एक वाहन प्रदूषण का भाग नहीं है? तो option A H two hydrogen. ऊर्जा के किस रूप में प्रदूषण की समस्या नहीं होती है? तो ऑप्शन डी सौर ऊर्जा, सोलर एनर्जी। निम्नांकित में कौन अधिकतम ध्वनि प्रदूषण का कारण है? तो ऑप्शन डी जेट उड़ान। अस्थियों का अध्ययन विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? तो ऑप्शन बी ऑस्ट्रियोलॉजी। और तितलियों का अध्ययन कहलाता है तो तितलियों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो लेपिडेटेरियोलॉजी। मछलियों से संबंधित अध्ययन क्या कहलाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन सी इक्थियोलॉजी।
मधुमक्खियों का पालन कहलाता है। ये तो सिंपल सा क्वेश्चन, ये कई बार पूछा भी गया है, तो एपीकल्चर कहलाता है। एडवर्ड जेनर निम्नलिखित में से किस रोग से जुड़े हैं? तो चेचक से। निम्नलिखित में से वह वैज्ञानिक कौन है जिसने पहली बार रुधिर परिसंचरण की व्याख्या की थी? तो हार्वे ने। हृदय का पहला प्रतिस्थापन किसके द्वारा किया गया था? तो option D doctor Christiaan Barnard. DNA की संरचना को सबसे पहले किसने रेखांकित किया? तो वाटसन व क्रिक ने। विकास का सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? तो डार्विन के द्वारा। किसके द्वारा आनुवांशिकता के विज्ञान को आनुवंशिकी जेनेटिक्स कहा गया? तो वाटसन। आधुनिक एंटीसेप्टिक सर्जरी का जनक कौन है? तो option A Lister. Natural selection का सिद्धांत किसने बनाया? तो ऑप्शन सी डार्विन ने। हिस्टोलॉजी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया गया था, तो ये किया गया था ऑप्शन ए मेयर ने। मनुष्य की त्वचा सबसे मोटी होती है, तो गाइस ऑप्शन बी तलवे पर। नेक्स्ट, सर्वप्रथम प्रयोगशाला में जीन का संश्लेषण करने वाले वैज्ञानिक हैं, तो ऑप्शन डी खुराना, हरगोविंद खुराना। प्रयोगशाला में सर्वप्रथम डीएनए का संश्लेषण किया था, तो किसने किया था? तो ऑप्शन बी हरगोविंद खुराना ने। डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल या कह सकते हैं डबल हेलिक्स मोड जो है वो किसने दिया? तो ऑप्शन सी वाटसन व क्रिक ने। मनुष्य में द्विगुणित क्रोमोसोम की संख्या होती है, तो ऑप्शन ए तेईस होती है। मानव में गुणसूत्रों की कुल संख्या होती है, तो ऑप्शन ए छियालीस होती है। कितनी होती है? Forty six. बच्चों के लिंग निर्धारित करने के लिए उत्तरदायी क्रोमोसोम होता है, तो ये होता है आपका ऑप्शन ए पिता का क्रोमोसोम होता है। निम्न में से कौन सा मनुष्य में अवशेषी अंग नहीं है? तो ऑप्शन सी सामने वाले चपटे दांत। केंचुए में कितनी आंखें होती हैं? तो केंचुए में टोटल आंखें होती हैं ऑप्शन डी कोई नेत्र नहीं होता है। बिच्छू का विष कहाँ पर होता है? तो बिच्छू का विष होता है डंक में होता है।
ऑक्टोपस है एक, तो ऑक्टोपस क्या है एक? तो ऑप्शन डी मृदुक बची है। निम्न में से कौन सा एक मीन है, मछली है? तो ऑप्शन सी फ्लाइंग फिश। संसार में किसकी जीव संख्या सर्वाधिक है? तो ऑप्शन ए मछली। जल से बाहर निकाले जाने पर मछलियां मर जाती हैं क्योंकि? ऑप्शन सी वे श्वास नहीं ले पाती हैं। क्यों शीतकाल की तुलना में ग्रीष्मकाल में अधिक मछलियां मरती हैं? तो ऑप्शन सी ऑक्सीजन के अपक्षय के कारण। मेंढक में हृदय में मेंढक के हृदय में कितने कक्ष होते हैं? तो ऑप्शन बी टोटल तीन कक्ष होते हैं, चैम्बर होते हैं। शीत रक्तीय प्राणी कौन सा है? तो उपयुक्त सभी, मेंढक है। देखिए मछली भी है, मेंढक भी है और छिपकली भी है। नरसंस प्राणी कौन सा है? तो कछुआ। घोंसला बनाने वाला एकमात्र सांप कौन सा है? तो option B king cobra. Dinosaur थे, तो डायनासोर क्या थे? ऑप्शन डी मेसोजोइक सरीसृप। कौन सा प्राणी सांपों से लड़ता है? तो गाइस ऑप्शन बी नेवला लड़ता है। न्यूजीलैंड में पाया जाने वाला उड्डयनहीन पक्षी कौन सा है? तो ऑप्शन सी हो जाएगा कीवी पक्षी, ऑप्शन सी कीवी। आर्क्योटेरिक्स है, तो आर्क्योटेरिक्स क्या है? ऑप्शन ए जुरासिक युग का सर्वपुरातन पक्षी। पेंगुइन चिड़िया कहाँ पाई जाती है? तो ऑप्शन सी अंटार्कटिका में पाई जाती है। सबसे बड़ा उड़ने में असमर्थ पक्षी जो सबसे तेज गति से दौड़ सकता है वह कौन सा है? तो ऑप्शन सी ऑस्ट्रिच। पावो क्रिस्टेसस किसका वैज्ञानिक नाम है? तो ऑप्शन डी मोर। डॉल्फिन किस वर्ग का उदाहरण है? तो ऑप्शन सी स्तनधारी वर्ग का उदाहरण है। निम्नलिखित में से कौन सा प्राणी स्तनधारी नहीं है? तो ऑप्शन ए मछली, या कह सकते हैं फिश। डॉल्फिन वर्गीकृत किए जाते हैं तो स्तनी में। भारत का राष्ट्रीय स्तनी है ऑप्शन डी बाघ। व्हेल के हृदय में कितने चैम्बर होते हैं? तो ऑप्शन सी टोटल चार चैम्बर होते हैं। निम्नलिखित में से नियत तापी प्राणी कौन सा है? तो ऑप्शन सी चमगादड़। पीताम्बरी एक प्रजाति है, तो पीताम्बरी किसकी एक प्रजाति होती है? सरसों की एक प्रजाति होती है।
कुफरी किस फसल की किस्म है? तो ऑप्शन ए आलू। मनुष्य के शरीर में पसलियों के कितने जोड़े होते हैं? तो ऑप्शन ए टोटल बारह जोड़े होते हैं। शरीर का सर्वाधिक प्रबल अस्थि होती है तो जबड़े में। मनुष्य के शरीर में पैर की हड्डी तो खोखली होती है। टीबिया नामक हड्डी किसमें पाई जाती है? तो ये ऑप्शन बी टांग में पाई जाती है टीबिया नामक हड्डी। मानव शरीर के किस अंग की हड्डी सबसे लंबी होती है? तो ऑप्शन बी जांघ की हड्डी। मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं? तो ऑप्शन सी बीस। मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है? तो ऑप्शन सी छोटी आंत। अधिकतम पोषक तत्व रक्त में कहाँ से अवशोषित किए जाते हैं? तो ऑप्शन सी छोटी आंत। लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? तो ऑप्शन बी टायलिन। पेट में भोजन को पचाने के लिए निम्नांकित में से किसकी खास आवश्यकता होती है? तो एंजाइम की। मुख से निकली लार किसका पाचन करती है? तो स्टार्च का। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस अम्ल की उपस्थिति मानव पेट में होती है? तो ऑप्शन बी हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एच सी एल। पाचन क्रिया में प्रोटीन निम्नलिखित में से किस पदार्थ में बदल जाता है? तो अमीनो अम्ल। निम्नलिखित में से वह अंग कौन सा है जो मानव शरीर में ग्लाइकोजन के रूप में कार्बोहाइड्रेट को जमा देता है, जमा करता है? तो ऑप्शन डी यकृत। पित्त निम्न में से किसके द्वारा पैदा किया जाता है? तो यकृत। पित्त या कह सकते हैं बाइल जमा होता है। कहाँ पर जमा होता है? पित्ताशय में जमा होता है। पेस मेकर का संबंध किससे है? तो ऑप्शन डी हृदय या कह सकते हैं हार्ट। पेस मेकर का कार्य क्या होता है? तो पेस मेकर का कार्य होता है ऑप्शन सी दिल की धड़कन प्रारंभ करना। गति प्रेरक किससे संबंधित है? तो ऑप्शन सी हृदय से, मतलब हार्ट से। निम्नलिखित में से किनकी भित्तियों पर रक्त द्वारा डाले गए दबाव को या कह सकते हैं रक्तदाब कहते हैं या ब्लड प्रेशर कहते हैं? तो ऑप्शन सी हो जाएगा धमनी। मनुष्य के शरीर में हृदय को एक बार धड़कने के लिए कितना समय लगता है? तो ऑप्शन डी zero point eight second.
स्वस्थ मनुष्य में प्रति मिनट हृदय स्पंदन होता है तो ऑप्शन सी बहत्तर बार होता है। कितने बार होता है? बहत्तर बार। स्वस्थ मनुष्य का रक्तचाप सिस्टोलिक बार डायलिस्टिक होता है तो एक सौ बीस बटे अस्सी एम एम होता है। ये होता है हाई के लिए, ये होता है लो के लिए। हाई एक सौ बीस, लो अस्सी। मानव रक्त प्लाज्मा में पानी की प्रतिशत मात्रा लगभग कितनी होती है? तो नब्बे परसेंट होती है। कितनी होती है? नब्बे परसेंट। रक्त में पाई जाने वाली धातु कौन सी है? तो ऑप्शन डी एफ ई, या कह सकते हैं लोहा। रक्त का शुद्धिकरण कहाँ पर होता है? तो किडनी में। मानव शरीर में खून के शुद्धिकरण की प्रक्रिया को प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो डायलिसिस कहते हैं। रक्त में लाल रंग निम्न में से किसके कारण होता है? तो ऑप्शन बी हीमोग्लोबिन के कारण। शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य है तो ऑप्शन ए ऑक्सीजन का परिवहन। हीमोग्लोबिन किसका महत्वपूर्ण घटक है? तो आरबीसी। हीमोग्लोबिन का कार्य क्या है? तो ऑप्शन बी ऑक्सीजन ले जाना। निम्नलिखित में से किसकी सहायता से रक्त द्वारा ऑक्सीजन ले जाया जाता है? तो ऑप्शन ए लोहित कोशिकाएं। मानव शरीर में भीतर खून निम्न में से किसकी उपस्थिति के कारण नहीं जमता है? किसकी उपस्थिति के कारण नहीं जमता? तो हिपैरिन के कारण। रुधिर से प्लाज्मा में निम्नलिखित में से किसके द्वारा एंटीबॉडी निर्मित होती है? तो ऑप्शन बी लिम्फोसाइट। लाल रक्त कणिकाएं आरबीसी कहाँ उत्पन्न होते हैं? तो अस्थि मज्जा। जीव विज्ञान बायोलॉजी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? तो ये किया ऑप्शन डी लैमार्क तथा ट्रेविरेंस ने। जीव विज्ञान के जनक फादर ऑफ बायोलॉजी के नाम से जाने जाते हैं। तो ऑप्शन ए अरस्तु। चिकित्सा शास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? तो ऑप्शन सी हिप्पोक्रेट्स। बॉटनी या बायोलॉजी शब्द की उत्पत्ति किस भाषा के शब्द से हुई है? तो ऑप्शन डी ग्रीक भाषा। फाइकोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? तो फाइकोलॉजी में शैवाल का अध्ययन किया जाता है। पर्यावरण का अध्ययन जीव विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? तो ऑप्शन सी पारिस्थितिकी इकोलॉजी।
डेंड्रोलॉजी का संबंध है तो ऑप्शन सी झाड़ियों के अध्ययन से। पुष्पों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो ऑप्शन ए एंथ्रोलॉजी। जीवों एवं वातावरण की अंतर अभिक्रिया से संबंधित जीव विज्ञान की शाखा कहलाती है तो पारिस्थितिकी कहलाती है। और स्पर्मोलॉजी में अध्ययन होता है तो ऑप्शन ए बीजों का। एग्रोस्टोलॉजी में अध्ययन होता है तो किसका अध्ययन होता है? घासों का। तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you, धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।